नमस्कार जूनियर्स, मेरा नाम है Aditya Sharma और आप देख रहे हैं Commerce Bhaiya. तो और आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं आईपी यूनिवर्सिटी के सेकंड ईयर के बच्चों के बारे में। सेकंड ईयर का एग्जामिनेशन पैटर्न कैसे होने वाला है, क्या आप लोग इस बार सिक्सटी फोर्टी का एग्जाम देने वाले हो या फिर आप लोगों का एग्जामिनेशन पैटर्न चेंज करके सेवेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव कर दिया जाएगा, इसके बारे में इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ। शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी प्रॉफिट लॉस के। सो यार मेरे को बहुत सारी क्वेरीज ऐसी आ रही है, जब से ही बच्चे सेकंड ईयर के अंदर आए हैं तब से ही बच्चे मुझसे ये पूछे जा रहे हैं कि भैया हम लोगों का सेकंड ईयर के अंदर क्या पैटर्न फॉलो होने वाला है, क्या हमारा फर्स्ट ईयर का सिक्सटी फोर्टी मार्क्स वाला पैटर्न ही फॉलो करा जाएगा या फिर आप लोगों का जो पहले होता था सेवेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव मार्क्स का, या फिर जो थर्ड ईयर के हिसाब से चल रहा है, थर्ड ईयर फोर्थ ईयर का बाकी बच्चों का चल रहा है, उनके हिसाब से हमारा भी सेवेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव का पैटर्न होने वाला है। कुछ क्लैरिटी यहाँ पे बच्चों को अभी तक नहीं देखने को मिली है। आईपी यूनिवर्सिटी ने अपनी साइड से वैसे तो ऐसा कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं निकाला है और मैंने बच्चों को यही कहा था कि जो जो मुझसे पूछे थे मैंने उन सबको यही कहा था कि आईपी यूनिवर्सिटी का अभी तक कोई नोटिस नहीं आया, आपको कॉलेजेस वैसे तो इन्फॉर्म कर देंगे बट कॉलेजेस भी तब तक श्योर नहीं हो पाता जब तक आईपी यूनिवर्सिटी खुद कुछ इन्फॉर्म नहीं करता या फिर आईपी यूनिवर्सिटी की साइड से कुछ बताया नहीं जाता, तब तक कॉलेजेस भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन नहीं दे पाते हैं। सो बहुत सारे बच्चे मुझसे पूछ रहे थे और मैंने उनको एक ही चीज़ बोली है, जब तक नोटिस नहीं आएगा तब तक मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ ऑफिशियली। लेकिन हाँ, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक हिंट जरूर बताने वाला हूँ आईपी यूनिवर्सिटी ने क्या किया है। आईपी यूनिवर्सिटी ने ना दो हज़ार चौबीस का जो नया सिलेबस निकाला जो कि नए बच्चों के लिए होने वाला है, वो वैसे तो सिलेबस आप लोगों के ऊपर फॉलो नहीं होता है, लेकिन आईपी यूनिवर्सिटी ने उसके अंदर क्या किया, उसके अंदर उन्होंने ना सिलेबस के अंदर पैटर्न लिखा हुआ है सिक्सटी फोर्टी मार्क्स वाला, मतलब जो नया पैटर्न आईपी यूनिवर्सिटी ट्राई कर रहा था आप लोगों के ऊपर, वही पैटर्न ये लोग नए बच्चों के ऊपर भी लगाने वाले हैं। और उनका तो पूरे ही पूरे तीन से चार साल का जो भी उनका पैटर्न चलने वाला है वो सिक्सटी फोर्टी वाला ही चलने वाला है, मतलब उनके सारे एग्जाम सिक्सटी फोर्टी के हिसाब से होंगे। तो इसका मतलब हम लोग ये मान के चल सकते हैं कि आप लोगों का भी जो पैटर्न रहेगा वो ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से अब सेम ही रहने वाला है, आप लोगों के पैटर्न के अंदर कोई भी चेंजेस नहीं करे जाएंगे। आईपी यूनिवर्सिटी ने ये कहा था कि बच्चों का एडमिशन पिछले साल लेट कराया गया है और बहुत ज़्यादा डिले हो गया था एडमिशन के अंदर, इस वजह से आप लोगों को सिक्सटी फोर्टी का ये जो पैटर्न है ये दिया जा रहा है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये पैटर्न को सिर्फ एक साल के लिए रखा गया था, ये पैटर्न को ये लोग आगे भी फॉलो करने वाले हैं। मतलब जितने भी बच्चे ग्रेजुएशन के अंदर थे वो लोग उनका सेकंड ईयर है, थर्ड ईयर है, फोर्थ ईयर है, मतलब कोई भी आप लोगों का ईयर होगा आगे का, आप सारे के सारे ईयर्स के अंदर मेरे ख्याल से आपका सिक्सटी फोर्टी वाला पैटर्न ही फॉलो होने वाला है। देखो हाँ, ये ऑफिशियल न्यूज़ नहीं है अभी, लेकिन फिर भी जब तक आईपी यूनिवर्सिटी से कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आता तो आप लोग मान के चल सकते हैं कि आपका जो पैटर्न रहेगा वो सिक्सटी और फोर्टी के हिसाब से चलेगा। और यार इसके अंदर आप लोग मुझसे ये मत पूछना भैया पासिंग मार्क्स कितने में, पासिंग मार्क्स बहुत बार बता चुका हूँ, आप लोग परेशान मत हुआ करो। पासिंग मार्क्स आप लोगों के चाहे कोई भी पैटर्न होता है, पासिंग मार्क्स आप लोगों के फोर्टी ही रहते हैं। पासिंग मार्क्स अभी तक आईपी यूनिवर्सिटी ने चेंज नहीं करे हैं। हाँ, अगर कुछ चेंज आता तो मैं आप लोगों को बिल्कुल नोटिस की वीडियो बना के जरूर दे दूंगा कि हाँ आप लोगों का ये ये नोटिस आया और उसके अंदर ये इन्फॉर्मेशन दे रखी है, तो आप लोग टेंशन बिल्कुल मत लिया करो। आप लोग मेरे को डीएम करके मैसेज करके पूछ सकते हो कि भैया हमारा जो भी चेंज हुआ है वो ऑफिशियल है नहीं है। आपको कोई अगर फेक नोटिस मिलता है तो आप वो भी मुझसे क्लैरिफाई कर सकते हो, या फिर अगर आपके दिमाग में कोई भी डाउट आता है तो मुझको मैसेज करके क्लियर कर सकते हो। बाकी आप लोगों के एग्जामिनेशन पैटर्न के ऊपर अगर आईपी यूनिवर्सिटी कोई भी ऑफिशियल नोटिस निकालता है तो मेरी वीडियो आप लोगों को बिल्कुल मिल जाएगी। सो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। और बाकी अगर आप लोगों को वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ को लाइक करो। मेरे को और नए नए टॉपिक्स बताओ यार, आप लोगों को कौन से टॉपिक्स पे वीडियोस चाहिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, अभी लेता ही धन्यवाद।